Hello everyone and welcome to educaptain. So यार हमारे इंग्लिश फ्री ग्रामर कोर्स के अंदर आज important question CUET point of view से English Language के मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ। आप लोगों को पता है चैनल पर जो है भाई प्रॉपर पूरी एक लिस्ट बनी हुई है, प्रॉपर कायदे से जो है हम अपना इंग्लिश जो है वो ग्रामर प्रॉपर कंप्लीट कर रहे हैं। आप लोगों को क्या करना है यार, आप लोगों को आना है जरा गूगल पे, हमारे चैनल पे एक बार आ जाना और चैनल पे आप जरा प्लेलिस्ट वाले सेक्शन के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आप ये देख रहे हो, ये ये वीडियोस प्रॉपर आपके complete English, complete free English verbal ability course for CUET IPMAT, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर हम चल रहे हैं भाई, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हो। प्रॉपर पूरी प्लेलिस्ट मैंने आप लोगों की बना रखी है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप सारी चीज़ें कवर कर सकते हो। बाकी यार आप हमारे पेड कोर्स का अगर पार्ट बनना चाहते हो तो मैं आप लोगों को बता दूं, आगाज 3.0 बैच विद इन 3 डेज हम अब बंद कर देंगे, हम एनरोलमेंट्स नहीं ले पाएंगे, हम लिमिटेड बच्चों को ही पढ़ाना पसंद करते हैं मेरे भाई। तो अगर आप आगाज बैच का पार्ट बनना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, study dot educaptain dot in पर आना है, आपको जो है वो अपना साइन अप करना है, देन उसके बाद आप आगाज बैच को परचेज कर सकते हो और बिल्कुल जो है अमेजिंग अमेजिंग रिजल्ट्स इस साल फिर से निकालेंगे। सो बिना समय वेस्ट के चलते हैं यार आगे की तरफ। आपको पता है ये प्रॉपर पूरा टाइम टेबल हम इस ऑर्डर के अंदर जो है फॉलो करते हैं, बट अभी कुछ दिनों से मैंने आप लोगों को जो है वोकैबुलरी में बहुत कायदे से करवा रहा हूँ। पिछले कुछ महीने पहले मैंने जो आप लोगों को ग्रामर बहुत खींचा था, आपका ग्रामर मैंने बहुत ज़्यादा करवा दिया है और उसके बाद वोकैबुलरी अब मेरी प्रॉपर चल रही है। आज मैं जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मिक्स क्वेश्चन जिससे आपको अलग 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 टॉपिक्स का आइडिया लगता रहे, वो मैं आपको करवाने वाला हूँ। सो देखते हैं यार, सबसे पहले हमें एक क्वेश्चन आ रखा है भाई एरर स्पॉटिंग का। ये एग्जैक्ट क्वेश्चंस जो हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों को पेपर में error spotting point of view से देखने को मिलते हैं। क्या होता है एरर स्पॉटिंग में, देखो यार आप लोगों को इस तरीके से आप स्लैश देख रहे हो, इन स्लैश के अंदर जो है ये होता है आपका ए पार्ट, ठीक है, ये होता है आपका बी पार्ट, ठीक है, ये होता है आपका सी पार्ट और देन ये होता है आपका डी पार्ट, ठीक है। तो आपको बताना है कि इन चारों में से जो है कहाँ पे एरर है, किस पार्ट के अंदर एरर है, ठीक है भाई, बात है समझ में। तो देखते हैं जरा, you must avoid riding in a crowded bus और travelling in a metro during rush hours. Rush hours का मतलब क्या होता है बेटा? रश आवर्स का मतलब होता है आपका ऑफिस टाइम, ठीक है, आपका जो ऑफिस टाइम होता है उसको रश आवर्स कहते हैं, ठीक है। As both are quite unpleasant experiences. मैं पर्सनली चाहता हूं कि आप पहले जो है इन क्वेश्चंस को खुद सॉल्व करें बच्चे, देन उसके बाद आप मेरा आंसर देखना, क्योंकि आपके ब्रेन को भी तो पता चले, आपको खुद को तो पता चले कि आप कितना पानी में हो, कितने पानी में नहीं हो। तो देखो बच्चे, अगर ग्रामेटिकली देखोगे, ग्रामेटिकली क्वेश्चन ठीक है, बट यहाँ पे एक एरर जो है आपका क्वाइट के अंदर है। देखो बच्चे, एक होता है आपका क्वाइट, ठीक है, और एक होता है आपका क्वाइट। ये जो आपका क्वाइट होता है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बच्चे आपका साइलेंट, ठीक है। और ये जो आपका क्वाइट होता है ये एक एडवर्ब होता है। क्या होता है ये? ये एक एडवर्ब होता है बच्चा, और इसका मतलब होता है कंप्लीटली, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या सेंस चाहिए कि भाई तुम्हें जो है क्राउडेड बस या फिर मेट्रो के अंदर रश आवर के अंदर जो मेट्रो, मतलब रश आवर में आपको जो हमारी भरी हुई बस होती है और मेट्रो होती है उनको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि दोनों ही कंप्लीटली अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस देंगे। तो यहाँ पे मेरा क्वाइट ये वाला नहीं, नहीं आके मेरा ये वाला आएगा क्यू यू आई टी ई, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे मेरा क्या है, ऑप्शन नंबर डी के अंदर जो है वो एरर है, तो ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सही है, कोई दिक्कत कोई परेशानी इसके अंदर आई होप आप लोगों को नहीं होगी। चलो भाई आगे की ओर प्रस्थान करते हैं। ये क्वेश्चन है, पहले ज़रा एक बार आप लोग खुद अटेम्प्ट, अटेम्प्ट लो इस क्वेश्चन को यार प्लीज़। तो मुझे उम्मीद है भाई आपने अटेम्प्ट लिया होगा, देखा होगा। देखो क्या कह रहा है द इनविजिलेटर। अब ये मेरा क्या है भाई, हमें इसके अंदर पैसिव वॉइस के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। एक्टिव से पैसिव वॉइस कन्वर्ट करते हैं। अगर आप लोगों को अभी भी पैसिव वॉइस उतने अच्छे से नहीं आते, क्योंकि देखो मैं जब पैसिव वॉइस कराऊंगा तो लगभग लगभग मुझे अभी पंद्रह बीस दिन और लगेंगे पैसिव वॉइस कराने के। हालांकि ये टॉपिक अभी मैंने पढ़ाया नहीं है, बट स्टिल मेरे किसी बच्चे को अगर पैसिव वॉइस पढ़ना हो ना भाई, तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप एक बार चैनल पे आ जाना, हमारे ही चैनल पे आ जाना, ठीक है। यहाँ पे आना ज़रा, ठीक है। और यहाँ पे ना एक प्लेलिस्ट और बनी हुई है आप लोगों की, आप ज़रा ऐसे चैनल खोलेंगे, ठीक है। चैनल खोलने के बाद प्लेलिस्ट के अंदर आ जाना, मेरी ही एक पुरानी प्लेलिस्ट है, उसका एक्टिव पैसिव आप उठा के देखना ज़रा एक बार। मैं लिटरली कह रहा हूँ आपने पढ़ा नहीं होगा कभी भी ऐसा, वो थोड़ा सा नीचे हो सकती है प्लेलिस्ट मेरी ज़रूर, क्योंकि क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया उसको, काफ़ी टाइम हो गया, बट उसका कंटेंट मतलब नेक्स्ट लेवल कंटेंट है भाई, नेक्स्ट लेवल। यस ये रहा, ये जो प्लेलिस्ट आप देख रहे हो CUET 2022 free course जो है, मैं हर साल पढ़ाता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को, आप पढ़ने वाले बनो बस, ठीक है। इस वाले कोर्स के अंदर आ जाना ज़रा, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये प्लेलिस्ट खोल के देखना, और मैं ज़रा आपको टेंसेज वर्ब्स एक्टिव पैसिव, भाई साढ़े तीन घंटे का एक्टिव पैसिव पढ़ा रखा है मैंने, किसी ने पढ़ाया नहीं होगा इतनी देर का कंटेंट आप लोगों को। यहाँ से एक बार ज़रा कंप्लीट करके देखना, अगर आप चाहते हो कि मैं आपको करा दूँ तो मैं तो कराऊंगा ही अभी, बट आपको जल्दी अगर कंप्लीट करना है तो आप यहाँ से भी कंप्लीट कर सकते हो, मैं बस बता रहा था आपको, ठीक है। तो अभी हमें क्या एक्टिव से पैसिव कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, the invigilator is advising the students not to carry calculator in into the examination hall, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मेरा सब्जेक्ट क्या है, द इन्विजिलेटर, ये मेरा सब्जेक्ट है बेटा, ठीक है। और इज एडवाइजिंग, इज मेरा हो गया हेल्पिंग वर्ब, एडवाइजिंग मेरा हो गया uh, जो है एडवाइजिंग हो गया मेरा मेन वर्ब, ठीक है। किसको एडवाइस कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब मेरे स्टूडेंट्स हो गए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जब भी कभी हम एक्टिव बनाते हैं तो मेरा ऑब्जेक्ट आगे आ जाता है, तो आप ये देख रहे हो कि सबके अंदर स्टूडेंट्स है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद मुझे क्या पहचानना है, मुझे टेंस पहचानना है। यहाँ पे देखो ये टेंस मेरा क्या है बेटा, इज एडवाइजिंग है। तो यहाँ पे इज एडवाइजिंग का मतलब क्या हो गया, ये है मेरा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के अंदर, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के अंदर है मेरा एक्टिव वॉइस, है ना, मेरा एक्टिव वॉइस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के अंदर है। जब कभी भी एक्टिव वॉइस मेरा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस होता है तो इसका पैसिव वॉइस जब हम कन्वर्ट करते हैं तो कैसे करते हैं भाई, हमारा क्या आता है, इज आ जाता है, एम आ जाता है या फिर आर आ जाता है, उसके साथ एक आता है हमारी बी फैमिली का बीइंग, ठीक है, और फिर आती है हमारी वर्ब के थर्ड फॉर्म। यही होता है बच्चे, यही रूल है हमारा, यही सीखा है हमने। अच्छा जी, तो यहाँ पे आप देखो कि भाई इज एम आर के साथ बीइंग कहाँ लगा है। सबसे पहले तो अगर मैं देखूँ यहाँ पे इसके अंदर कहीं पे बीइंग लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ, ऑप्शन से बाहर कर दो। क्या इसके अंदर कहीं पे बीइंग लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ, इसको भी ऑप्शन से बाहर कर दो। इसके अंदर बीइंग लगा हुआ है, देखते पर ऊपर तो कहीं नहीं लगा हुआ, तो स्टूडेंट्स फॉर एडवाइस इसके अंदर भी नहीं लगा हुआ, तो ऑप्शन नंबर बी ही मेरा करेक्ट हो जाएगा। ये एक छोटी छोटी बातें होती है जिससे आप अपने क्वेश्चन को बहुत जल्दी बहुत तेज अटेम्प्ट ले सकते हो। कुछ कुछ क्लू आपको पता हो ना कि हाँ इस ये ऐसे होते तो ये होता है, ऐसे होते तो ये होता, तो ये एक्टिव पैसिव बहुत जल्दी सॉल्व हो जाता है। अगर मैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, CUET पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँ ना भैया, लगभग चार से पाँच क्वेश्चन आपके जो एक्टिव पैसिव के आपको देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर। बात है समझ में? तो अमेजिंग है भाई, ये टॉपिक बहुत अच्छा है। आप ये टॉपिक, ये वाला टॉपिक हो गया, नरेशन का टॉपिक हो गया, आप करो इसको ज़रा। अब यहाँ पे हमें जो है आ, हमारी इनकरेक्ट स्पेलिंग बतानी है, ज़रा बताओ एक बार कौन सी हमारी इनकरेक्ट स्पेलिंग होगी। <clears throat> सॉल्व लिया है भाई, किया भाई आपने सॉल्व। अब देखो इनकरेक्ट स्पेलिंग की अगर मैं बात करूँ तो वॉयलेंस, देखो हमारा वॉयलेंस जो होता है वो एक्चुअल में आपने वायलेट कलर सुना है तो उसकी स्पेलिंग क्या होती है, V I O L E T होती है हमारी वॉयलेट, ठीक है, बात है समझ में। इस तरीके से हमारा वॉयलेंस जो होता है इसकी करेक्ट स्पेलिंग जो होगी ना वो V I O L E N C E होती है बच्चे, ठीक है। तो ये मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मेरा है एक्सटर्मिनेटेड। एक्सटर्मिनेटेड का मतलब होता है किसी चीज़ को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देना, ठीक है। लिख लो यहाँ पे चाहे इन सब की मीनिंग, कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देना किसी चीज़ को, ठीक है। वाइल्डरनेस का मतलब होता है जो चीज़ बहुत ही जंगली सी होती है ना, दैट इज वाइल्डरनेस. अनमैनेजेबल का मतलब होता है that can not be manage, that can not be managed. तो इसके अंदर भाई हमारी वॉयलेंस की स्पेलिंग जो है वो गलत थी, तो आई होप आपने इसको करेक्ट कर लिया होगा। चलें भाई आगे बढ़े, चलते सर। ये रहा भाई हमारा इनडायरेक्ट स्पीच है। एक बार ज़रा अटेम्प्ट लो आप पहले खुद, मैं स्क्रीन पे से आउट होता हूँ, आप लोग प्लीज़ अटेम्प्ट लो। <clears throat> मैं ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ यार कि मैं बिल्कुल आपके लिए पूरी स्क्रीन छोड़ देता ना, मैं इसलिए छोड़ता हूँ ताकि आप अटेम्प्ट ले पाओ अच्छे से। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने अटेम्प्ट लिया होगा। देखो बच्चे, हमें जब कभी भी इनडायरेक्ट स्पीच और डायरेक्ट स्पीच कन्वर्ट करनी होती है, अगेन ये लेक्चर मैंने वहाँ पे अपलोड कर रखा है उसी प्लेलिस्ट के अंदर जहाँ पे अभी एक्टिव पैसिव बताया था, अमेजिंग पढ़ा रखा है मेरे भाई। अगर मैं आपको दिखा दूँ ना कितनी देर का कंटेंट पढ़ा, मतलब यार तुम लोग ना मतलब हल्के में मत लेना, ठीक है। ये अगर फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट रखा है ना भाई, तो इस फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट को भी हल्के में लेना मत, ठीक है। मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ। एडवर्ब्स नरेशन, भाई चार घंटे का नरेशन पढ़ा रखा है, चार घंटे लगा दो ये समय। मैं कह रहा हूँ वर्थ, वर्थ रहेगा, वर्थ। तुम बोलोगे कि सर पढ़ा है यार, कुछ पढ़ा है, सच में भूल नहीं पा रहे, ऐसा पढ़ा है। देखो भाई Everything is going to be all right said the doctor. अब हमने हमेशा से देखा है कि ये क्या है बेटा मेरा, ये है मेरी रिपोर्टिंग वर्ब। जब कभी भी इनडायरेक्ट स्पीच के अंदर मुझे सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब देखनी होती है, अगर वो मेरा पास्ट टेंस के अंदर होता है तो ही मेरे चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा इज़ क्या है, अब देखो हमें, हमने हमेशा से देखा है कि मेरी रिपोर्टिंग वर्ब है, तो मुझे रिपोर्टिंग स्पीच को हमेशा से पास्ट की तरफ धक्का देना पड़ता है। तो इज़ गोइंग मेरा क्या हो जाएगा भाई, सिंपल सी बात है, मेरा वॉज गोइंग हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, the doctor said that everything was going to be all right. तो देखो यहाँ पे विल बी ऑल राइट नहीं होगा, was going all right, was going to be all right, okay okay was going to be all right मेरा हो सकता है। यहाँ पे दो जगह वॉज आ रखा है तो हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा यहाँ पे। Okay, the doctor are said are going तो नहीं होगा, ठीक है, इज गोइंग भी नहीं होगा, तो ये वॉज गोइंग मेरा यहीं पर है, तो यस ऑप्शन नंबर सी ही मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई, सही है भाई। तो ये छोटी छोटी चीज़ें, अब देखो एक बात बताओ, ये क्वेश्चन अभी मैं आपको समझा रहा हूँ तो मुझे इतना टाइम लगा है, बट आप अगर क्वेश्चन पेपर के अंदर देखोगे चंद दो सेकंड के अंदर यूँ आंखें दौड़ाई, प्रैक्टिस अच्छी कर रखी, आंखें दौड़ाई, अच्छा ये रहा, कट करके आगे निकल गए, कट करके आगे निकल गए। ये स्पीड चाहिए होगी आप लोगों को, क्योंकि बच्चा जो है ना भाई सोलह लाख बच्चा पेपर दे रहा है, समझ रहे हो। तो वह कम्पीट जब हम करेंगे तो ये ट्रिक्स, टिप्स एंड ट्रिक्स छोटी छोटी पता होनी चाहिए, तभी तो उनसे कम्पीट कर पाएंगे, वरना तो पीछे रह जाएंगे ना भाई। यहाँ पे एक्चुअल में CUET के अंदर गेम किसकी है, CUET के अंदर गेम पता है क्या है कि आप कितना जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो और कितना एक्यूरेट क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो। ये प्रैक्टिस है भाई सारी, इसी का पूरा मांजरा, यही पूरा खेल है, समझ रहे हो। चलो बेटा आगे देखो ज़रा, यहाँ पे देखते हैं भाई, आपको बताना है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, हमारा वोकेबलरी का क्वेश्चन है एक, ये बताओ भाई इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। कहता है a herd of flock of animals being driven in a body. आपने देखा है कि जो जैसे भेड़ बकरियां जो होती हैं, जिनको जो चराने लेके जाते हैं उनको क्या कहते हैं, मवेशी कहते हैं, है ना। वो एक ही डायरेक्शन में जो है, एक बिल्कुल एक ही डायरेक्शन के अंदर जो है उनको लेके जा रहे होते हैं मवेशी, उसको क्या कहते हैं, ड्रोवर कहते हैं हम, है ना, ड्रोवर कहते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा हमारा ड्रोव, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बाकी के मीनिंग्स आपको बताऊं तो क्राउड और क्लस्टर की अगर मैं बात करूं, देखो क्राउड और क्लस्टर ये दोनों वर्ड आप लोगों को भीड़ जो है वो बताते हैं, क्राउड बताते हैं, है ना, भीड़ के बारे में बताते हैं। उसके बाद क्राउड और throng, I am sorry, crowd और थ्रोंग की बात कर रहा हूँ, I am so sorry, crowd और थ्रोंग हमें जो है वो भीड़ के बारे में बताते हैं। बट वहीं अगर मैं अपने क्लस्टर की बात करता हूँ तो क्लस्टर मेरा क्या चीज़ दिखाता है, क्लस्टर मेरा दिखाता है कलेक्शन, ठीक है, बंच दिखाता है ये चीज़ें। जैसे आपने सुना होगा ना क्लस्टर ऑफ स्टार्स, है ना, क्लस्टर ऑफ स्टार्स सुना होगा, क्लस्टर ऑफ स्टार्स मतलब कि स्टार्स का कलेक्शन, तो ये आपका कलेक्शन दिखाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर मेरा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ड्रोव हो जाएगा। ठीक है भाई, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई जलन, कोई खुजली इसके अंदर आई होप नहीं होगी। चलो सर नेक्स्ट देखते हैं। आपको एंटोनिम बताना है, मैं जरा स्क्रीन से एक बार आउट होता हूँ, एक बार एंटोनिम बताओ ग्रेजुअल का क्या होगा प्लीज़। आई होप आपने अटेम्प्ट लिया होगा बेटा। देखो ग्रेजुअल जो चीज़ होती है ना वो स्लो होती है, ठीक है, ग्रेजुअल चीज़ स्लो होती है। जेंटल होता है something which is very kind, है ना, या फिर बड़ा ही सॉफ्ट सी कोई चीज़ हो उसको हम क्या बोलते हैं, जेंटल कहते हैं। एब्रप्ट का मतलब होता है बहुत ही सडन, जो चीज़ एकदम सडन हो जाए दैट इज एब्रप्ट, ठीक है। अब रेगुलर स्लो का मतलब तो आपको पता है, बस स्लो मतलब स्लो, ठीक है, और रेगुलर मतलब जो चीज़ रेगुलरली हो रही हो। तो यहाँ पे ग्रेजुअल का एंटोनिम का मतलब क्या हो गया भाई, ऑपोजिट हो गया, ठीक है। आपको अगर एंटोनिम का मतलब नहीं पता तो ये ऑपोजिट होता है। सिमिलरली इसी के क्वेश्चन बनते हैं सिनोनिम्स के। सिनोनिम्स का मतलब होता है जो, जो चीज़ सिमिलर होती है, सेम मीनिंग कन्वे करे। तो यहाँ पे हमें ऑपोजिट बताना है, एंटोनिम बताना है, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे ग्रेजुअल का, अ, ऑपोजिट क्या हो जाएगा हमारा, एब्रप्ट हो जाएगा, जो चीज़ बहुत ही सडन हो, ठीक है। जो अब देखो जो चीज़ स्लो चल रही है उसका उल्टा क्या हो जाएगा, जो चीज़ बहुत ही सडन हो, एकदम से हो जाए, ग्रेजुअल हो जाए, अ, एब्रप्टली हो जाए, तो दैट इज़ मेरा, अ, सडन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है बालक। चलो आ जाओ भाई यहाँ पे। <clears throat> अब हमें सेंटेंस यहाँ पे हमें देखो सेंटेंस इंप्रूवमेंट बतानी है भाई, हमारा, अ, ये जो अंडरलाइन पार्ट है कि ये हमारा ठीक है या नहीं है। देखते हैं ज़रा अब यहाँ पे क्या कहता है, while washing your hands rub them together for twenty seconds to remove the microbes on them. अब मुझे बताना है क्या ये जो अंडरलाइन पार्ट है इसके अंदर कोई एरर है या नहीं है, और है तो क्या एरर है। देखो यार अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये ऑन मेरा क्या है भाई, ऑन है मेरा प्रेपोजिशन, ठीक है, और उसके बाद देम जो है मेरा क्या प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कि भाई मेरा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट ही आना है। अब देखो माइक्रोब्स ऑन दोज मेरा सब्जेक्टिव केस है, microbes on they subjective case है, द माइक्रोब्स ऑन देयर ये भी सब्जेक्टिव केस है, तो ये तो तीनों तो आ ही नहीं सकते बच्चे, क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद हमेशा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट ही आएगा, ऑब्जेक्टिव ही केस मुझे लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर मेरा क्या हो जाएगा कि भैया यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है, नो एरर नो सब्स्टिट्यूशन, कुछ भी एरर यहाँ पे नहीं है, कोई, अ, यहाँ पे हमें चेंज की ज़रूरत नहीं है। बात आ रही समझ में, कोई दिक्कत कोई परेशानी। चलो भाई आगे नेक्स्ट ये क्वेश्चन है भाई, एक बार ज़रा फिल इन द ब्लैंक है, एक बार अटेम्प्ट लो, मैं ज़रा स्क्रीन से आउट होता हूँ, प्लीज़ एक बार अटेम्प्ट लीजिए।
लिया भाई, अटेम्प्ट लिया। देखो भाई क्या कहता है <clears throat> ये, पता है क्या, ये सारी चीज़ जब आप अब, अब आप ये चीज़ फील कर रहे हो कि आपकी ग्रामर, आपकी वोकैबुलरी, सारी चीज़ें अपना प्रॉपर रोल निभा रही होती है और क्वेश्चन किस तरीके से आ जाए वो कुछ नहीं कहा जा सकता, समझ रहे हो। तो आपकी वोकैबुलरी बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपके ईडियम एंड फ्रेजेस बहुत स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, आपकी ग्रामर बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, एक्टिव पैसिव नरेशन बहुत स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, सब चीज़ों पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। India is formally moving ahead to dash 21 MiG-29 and 12 Sukhoi 30 MKI fighters from Russia along with upgrades of their existing fleets. Fleets का मतलब होता है कतार। यहाँ पे क्या कह रहा है कि भाई आ, इंडिया जो है अब वो बिल्कुल आ, आगे बढ़ने वाला रशिया से, जो ये कौन सा ये जो दो फाइटर प्लेन के नाम लिए, 21 मिग 29 और 12 सुखोई 30 MKI fighters, और अपनी कतार को, जो प्लेन की कतार है उसको अपग्रेड करने के लिए। ठीक है भाई, बात आ रही है समझ में। अच्छा, तो अगर आप इनके मूवी, इनके जो है अगर आप मीनिंग्स देखोगे तो एडवांस का मतलब होता है मूव अहेड, है ना, मूविंग अहेड होना, moving ahead that is advance. ठीक है, अकम्प्लिश और अकम्प्लिश और अचीव की अगर मैं बात करूं तो ये दोनों चीज़ें जो है आपको एम के लिए आप यूज़ करते हो जब आप अचीव कर लेते हो, गोल के लिए आप इन चीज़ों को लगाते हो, ठीक है, या फिर कोई आ, कोई ड्रीम आपका ट्रू हो जाता है तो आप इसको लगाते हो। ठीक है, प्रोक्योर का मतलब होता है आ, किसी चीज़ को ऑब्टेन करना बहुत ही केयर एंड एफर्ट के साथ। ठीक है, obtain specially with good care, with good care and effort. जो चीज़ बड़ी एफर्ट और बहुत ही केयर के साथ की गई हो दैट इज़ प्रोक्योर। तो यहाँ पे अगर हमने रशिया से जो है प्लेन्स वगैरह लिए तो उनको बहुत ही केयर और बहुत ही एफर्ट मार के जो है उनसे लिए होंगे। ठीक है, बात है समझ में। तो यहाँ पे मेरा प्रोक्योर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चे। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी इसके अंदर आई होप नहीं होगी। चलो, बात पता है क्या है, बात ये है कि जब आपको मीनिंग्स क्लियर होते हैं ना वर्ड्स के जो गिवन है, तो आपको बहुत क्लैरिटी मिलती है भाई। इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि वोकैबुलरी पे काम करो, इसलिए बार बार जो है मैंने तीन चार सेशन जो है वोकैबुलरी के back to back back to back back to back डाल रहा हूँ। मेरा टारगेट है कि मैं आपको लगभग 2500 वर्ड्स तक जो है वो फ्री कोर्स के अंदर प्रिपेयर करा दूँ। आपको मैं कह रहा हूँ कहीं ज़िंदगी में दिक्कत नहीं आएगी English Language के अंदर। ठीक है भाई, चलते हैं आगे। देखो भाई क्या कह रहा है, the following sentence has been split into four segments, identify the segment. Okay, error spotting का क्वेश्चन है बच्चे, ज़रा एक बार इसको सॉल्व लीजिए, खुद कीजिए मेरा, एक बार इसको सॉल्व कीजिए, कहाँ गलती है, कहाँ सुधरेगा, ये सारी बात आपके माइंड के अंदर होनी चाहिए। मैं मुझे उम्मीद है कि आपने किया होगा ऐसा कुछ ना कुछ तो दिमाग लगाया होगा। Had you not reached in time we will have lost our life. देखो यार, यहाँ पे पता है क्या चीज़ होती है, एक तो होता है हमारा इन टाइम, ठीक है। इन टाइम का मतलब क्या होता है बालक? इन टाइम का मतलब होता है कि मान लो आपकी मीटिंग का समय था नौ बजे का, आपने नौ बजे तय किया और आप पहुँच गए हो वहाँ पे एट फोर्टी फाइव, तो यू आर इन टाइम, ठीक है, you are in time. On time का मतलब होता है कि बिल्कुल एग्जैक्ट उस टाइम पे चल रहे हो आप, बिल्कुल एग्जैक्टली उस टाइम पे आए आप, ठीक है, बात है समझ में। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे, बहुत से बच्चों को इन टाइम यहाँ पे लगता है, बट अगर आप इस सेंटेंस को प्रॉपर ध्यान से देखोगे, had you not reached in time we will have lost our life, तो ये एक्चुअल में यू विल रियलाइज कि ये कंडीशनल सेंटेंस है मेरा, जो कि हमने हमारे टेंसेस के अंदर पढ़ा है, कंडीशनल सेंटेंसेस, ठीक है। हालांकि अभी जो Free course चल रहा है उसके अंदर मैंने नहीं पढ़ाया है, बट हाँ मैंने पहले जो है चैनल में प्रॉपर डाली हुई है चीज़ें। ये कंडीशनल सेंटेंस अगर आप देखोगे तो कंडीशनल सेंटेंस क्या होता है कि अगर तूने वो नहीं किया तो ये हो जाएगा, अगर तूने वहाँ नहीं गया तो उसका ये हो जाएगा। तो अगर अगर मगर वाले सेंटेंस जो होते हैं वो कंडीशनल सेंटेंस होते हैं। तो हमने देखा है भाई उसके अंदर एक रूल हम सीखते हैं कि जब कभी, मैं आपको लिखवाई देता हूँ, कंडीशनल सेंटेंस के अंदर एक रूल हमेशा ध्यान रखना बच्चे आप, कि जब कभी भी आपका हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी होती है ना बालक, ठीक है, हैड के साथ आपका हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म जब भी आपकी आ रखी होती है तो आगे जब भी आप लिखते हो तो आपका जो है आगे वुड आता है हमेशा, ठीक है, देन उसके बाद हमारा हैव आता है और देन उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ये बात तो आप बच्चे एक बॉक्स बना के जो है ना वो लिख लो कहीं ना कहीं, ये बात आप लिख लो, क्योंकि कंडीशनल सेंटेंस का एक रूल है और ये बार बार रिपीट होता है आप लोगों का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको देखूँ, आ, ये मेरा हैड हो गया, ये मेरा वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गया, तो आगे मेरा विल नहीं आएगा, मेरा क्या आएगा, वुड आएगा। ये मेरा वुड हो गया, ये मेरा हैव हो गया, ये मेरा वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गया। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, had you not reached in time we would have lost our life. तो यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर डी जो है ये मेरा करेक्ट हो जाएगा कि भैया इसके अंदर एरर है, कोई दिक्कत नहीं था, बच्चा करिए आते हैं in time in time in time in time. अरे बालक पूरा सेंटेंस तो परखो, क्या है क्या नहीं है, यही तो एग्जामिनर फायदा उठाता है। चलो रेज द बार, ये तो ईडियम हमने किया हुआ भी है, अभी इसी वाले सेशन के अंदर भी हमने किया हुआ है। रेज द बार का मतलब होता है जैसे मान लो ये आप पहले जो है वो इतनी जंप लगा सकते थे, ठीक है, देन उसके बाद आपने जो है गोल सेट किए कि सर मैं जो है इतनी जंप लगाना चाहता हूँ अब, ठीक है, इतनी इस, इस लेवल की जंप जो है मैं लगाना चाहता हूँ। तो रेज द बार का मतलब होता है अपने गोल को हायर लेवल पे सेट कर लेना, ठीक है। तो to set higher goals mean raise the bar, ठीक है बच्चे। चलो ओके, सो आई होप आपको ये सेशन आपने एंजॉय किया होगा। ये बीच बीच के अंदर ऐसे सेशंस लाने का मेरा मोटिव सिर्फ और सिर्फ ये आपको क्लैरिटी रहे कि एक्चुअल में एग्जाम्स में जो है किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, क्या मैं सही, सही डायरेक्शन में तैयारी कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। क्योंकि अब देखो मैंने आप लोगों को यहाँ पे क्या है, मैंने आप लोगों को मिक्स क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा दी, अब हो सकता है कि इनके अंदर से एग्जैक्ट कोई ना कोई रूल का क्वेश्चन, कोई ना कोई एग्जैक्ट जो है वर्ड टू वर्ड चीज़ें भी आपके पेपर के अंदर छप जाए, क्योंकि जब कभी भी हम प्रिपरेशन करते हैं ना, एक देखो स्ट्रक्चर्ड वे के अंदर तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ, बीच बीच के अंदर मैं आपको मिक्स क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कराता हूँ, सो दैट अगर गलती से इधर उधर आप कोई स्टडी मटीरियल, कोई पेज वेज, कोई मॉक टेस्ट लगाने बैठ जाओ ना, तो आपको क्लैरिटी रहे कि हाँ जनाब हमने ये सारी चीज़ें की हुई हैं, हमें आती हैं ये सारी चीज़ें, मुझे सर ने बताया है कि इस इस तरीके से आपका पेपर फॉर्म होता है। ठीक है मेरे भाई, तो मैं आपको हर एंगल से जो है, हर एंगल से आपकी प्रिपरेशन जो है वो प्रॉपर करा दूंगा CUET 2024 English की। बस आप चैनल पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। मिलता है इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.